परीक्षा के दिनों में जहां तनाव के कारण बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लगता है वहीं दूसरी ओर बच्चों के लिए परीक्षा में अच्छे अंकलाना भी मजबूरी होती है आज का समय प्रतियोगिता का युग है हर जगे एक दूसरे से आगे निकलने की दोड लगी हुई है बच्चा स्कूल में बाद में जाता है पहले घर वाले अपने मन में सोच लेते हैं कि हम अपने बच्चे को डॉक्टर बनाएंगे इंजिनियर बनाएंगे हमारा बच्चा अच्छे करेगा आदी और उनके माता पिता विभिन तरह की कोशिशे करते हैं वो हर वो कार्य करते हैं जिसकी वजह से उन्हें परीक्षा में अच्छे अंत प्राप्त हो जाए परीक्षा में अच्छे अंत लाने का सबसे जरूरी मंत्र है कि बच्चे अपने दिमाग को श बच्चे को कभी भी मानसिक तनाव से रस्त नहीं होना चाहिए जब भी कोई बच्चा पढ़ाई करता है तो उस पर किसी चीज का दबाव नहीं डालना चाहिए क्यूंकि कई बार जब हम बच्चों पर ज्याद है दबाव डालते हैं तो बच्चे के दिमाग में टेंशन हो ज जाता है जिसकी वजह से कई बार वो जब किसी चीज को वियद करने लगते हैं तो उनका दिमाग ध्यान के इंद्रित नहीं हो पाता जिसके कारण कई बार उन्हें अस्फलता का सामना करना पड़ता है इसलिए बच्चे को मानसिक तनाव से दूर रखना चाहिए परीक्षा में अच्छे अंकों से पास होनी के लिए कई बच्चे ट्यूशन्स का भी सहारा लेते हैं वो सोचते हैं कि ऐसा करके वो अच्छे अंकों से पास हो जाएगे परन्तु अच्छे अंक प्राप्त करने के लिए केवल स्कूल और ट्यूशन्स जाना ही जरूरी नही बल्कि अच्छे अंक लाने के लिए जरूरी है कि आप जो भी पढ़ रहे हैं, उसे अच्छे से सिमझें, अच्छे से याद करें, और उसके जरूरी पॉइंस को अपने दिमाग में बिठा लें, ऐसा करने से आपको अच्छे से याद होगा. आई ये जानते हैं, वो कौन से तरीके हैं, जिन से आप अच्छे से पढ़ सकते हैं, और आपको किन चीजों से परहिज करना चाहिए, पढ़ने के लिए क्या जरूरी है, पढ़ते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, अच्छे अंक लाने के लिए क्या जरूरी है, और क Now, you should follow the steps, as mentioned in this video, and, do not forget to watch the next video, regarding the effective, and important ways, to achieve the high percentage in the examination.